नमस्कार, आप सभी का अगेंस्ट CORRUPTION 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे सूचना अधिकार अधिनियम 2005 RTI Act 2005 के तहत यदि पुलिस पदाधिकारी या किसी अन्य पदाधिकारी या लोक सेवक लोक सूचना पदाधिकारी द्वारा ससमय वांछित सूचना प्रदान नहीं की जाती है तो क्या करें। साथ साथ ही प्रथम अपीलीय प्राधिकार द्वारा भी यदि ससमय कोई कार्रवाई नहीं की जाती है तो हम लोग सूचना आयोग में लोक सूचना पदाधिकारी और प्रथम अपीलीय पदाधिकारी के खिलाफ किस प्रकार शिकायत वाद दायर कर सकते हैं। चलिए, जो इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक अवश्य कर लें, जिससे इस तरह के उपयोगी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे तथा इसे इतना शेयर करें कि हर भारतीय को इसकी जानकारी आसानी से हो सके तथा एक लाइक अवश्य कर देंगे। चलिए, मैं आप लोगों को बता रहा हूं कि लोक सूचना पदाधिकारी द्वारा ससमय यदि सूचना प्रदान नहीं की जाती है और प्रथम अपीलीय प्राधिकार द्वारा डाक को वापस कर दिया जाता है या कोई कार्रवाई नहीं की जाती है तो इस दोनों के खिलाफ किस प्रकार धारा 18 के तहत शिकायतवाद दायर कर सकते हैं। यह वाद संख्या है। सूचना आयोग में धारा 18 के तहत शिकायतवाद दायर करने के संबंध में मैंने यह आयोग के समक्ष करवाया है। सेवा में बिहार राज्य सूचना आयोग, सूचना भवन, पटना 15 या बिहार राज्य से संबंधित है। आप अपने अपने सूचना आयोग में इस प्रकार धारा 18 के तहत शिकायतवाद दायर कर सकते हैं। suchna ka adhikar adhiniyam 2005 के धारा 18 के तहत शिकायतवाद, आवेदक का नाम, अपना पूरा पता पिन कोड सहित लिखेंगे। बनाम में लोक सूचना पदाधिकारी जिस भी कार्यालय जिस भी विभाग का होगा उसका नाम पूरा पता देंगे एवं प्रथम अपीलीय प्राधिकार का भी पूरा नाम और पता देंगे। यह पुलिस विभाग से संबंधित है, इसलिए मैंने पुलिस महानिदेशक का कार्यालय का पता दिया है। आप लोग जिस भी कार्यालय से संबंधित भेजे होंगे, RTI लगाए होंगे, उस कार्यालय का नाम और पूरा पता देंगे। मांगी गई सूचना प्रपत्र को में जो भी सूचना आपने मांगी होगी उसका वर्णन करेंगे। फिर नीचे लिखेंगे मैं दिनांक इतना को, जिस भी दिनांक को आपने प्रपत्र को किया होगा, मैं यहाँ 6/12/2021 को उपरोक्त कार्यालय में प्रपत्र को द्वारा सूचना की मांग किया था, लेकिन लोक सूचना पदाधिकारी द्वारा ससमय कोई सूचना नहीं दी गई। प्रथम अपील मैंने इस संबंध में दिनांक 23/1/2022 को प्रथम अपील किया, लेकिन प्रथम अपीलीय प्राधिकार के कार्यालय से डाक वापस कर दिया गया। ऐसी स्थिति में दोषी लोक सूचना पदाधिकारियों पर धारा 18 के तहत शिकायतवाद स्वीकृत कर दोषी के विरुद्ध धारा अठारह एक के अंतर्गत दोषी पा कर धारा बीस एक और बीस दो के तहत कार्रवाई करने की कृपा की जाए एवं वांछित सूचना शीघ्र प्रदान करवाने की भी कृपा की जाए। आयोग से निवेदन, मैं इस मामले की सुनवाई में स्वयं या अपने प्रतिनिधि के माध्यम से उपस्थित रहना चाहता हूं, अतः मुझे सभी सुनवाई की अग्रिम सूचना अवश्य प्रदान करें। इस मामले पर फैसला सुनवाई के बाद करें। अपना हस्ताक्षर डेट देंगे, अपना पूरा पता, मोबाइल नंबर, ईमेल नंबर भी दे सकते हैं। संलग्न में प्रपत्र को एवं शुल्क एवं डाक की रसीद लगा देंगे। प्रथम अपीलीय पदाधिकारी के समक्ष जो भी आपने दायर किया होगा वो भी लगा देंगे। यदि लोक सूचना पदाधिकारी द्वारा झूठी, अधूरी या भ्रामक सूचना दी गई होगी तो उसकी कॉपी लगाकर आप धारा 18 के तहत लोक सूचना पदाधिकारी और प्रथम अपीलीय पदाधिकारी के खिलाफ भी शिकायतवाद दायर करके आर्थिक दंड लगाने के साथ साथ विभागीय कार्रवाई भी करवा सकते हैं। जय हिंद। इस चैनल पर तीन प्लेलिस्ट बना हुआ है, आप लोग प्लेलिस्ट में जाकर भी अति आवश्यक video against corruption, must use RTI और हेल्थ इज वेल्थ नाम से प्लेलिस्ट है, उसमें आप जाकर अनेक वीडियो देखकर आप अधिक से अधिक लाभ उठा सकते हैं। जय हिंद।